Hello and welcome to दोस्तों Gyan CAMPUS, आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan CAMPUS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का Video Lecture है इलेक्ट्रिकल थर्ड सेमेस्टर वालों के लिए, सब्जेक्ट है EIM। ठीक है, तो आज हम नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं नया चैप्टर के साथ, चैप्टर सिक्स हमारा, और चैप्टर का नाम है इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट। ठीक है, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक और बात दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली ढेरों अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आज का लेक्चर। ठीक है, तो पहली हेडिंग है इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट। होता क्या है ये जान लेते हैं। ठीक है, वैसे ही ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये जिस चैप्टर के बारे में पढ़ रहे हैं उसके बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, वे इंस्ट्रूमेंट जो प्रचालन के लिए यानी ऑपरेशन के लिए इलेक्ट्रॉनिक सर्किट का उपयोग करते हैं उन्हें इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट कहा जाता है, जैसे डिजिटल मल्टीमीटर। ठीक है, और दूसरा C.R.O। ठीक है, तो ये समझ आ गया क्या होता है इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट। तो आगे देखते हैं हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हर साल पाँच नंबर में पूछा जाता है, कुछ पूछा जाए ना जाए पर यह ज़रूर आता है। ठीक है, वो टॉपिक है हमारा cathode ray oscilloscope यानी C.R.O, शॉर्ट फॉर्म में C.R.O कहते हैं, और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये देखिए लिखा भी है। ठीक है, ये हर साल पाँच नंबर में पूछा जाता है, इसका एक ये C.R.O से रिलेटेड कुछ ना कुछ पूछेगा। ठीक है, तो इसको स्किप मत करिएगा, शुरू से अंत तक देखिएगा तभी समझ में आएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। C.R.O कैथोड से उत्पन्न इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन बीम यानी पुंज को इल्यूमिनेटेड स्क्रीन यानी स्क्रीन यानी प्रति प्रतिदीप्ति पर्दे, हिंदी इतनी टफ होती है देखिए, आप लोग इसलिए इंग्लिश में याद रखिए थोड़ा। तो प्रतिदीप्ति पर्दे पर अभिलेखित करके यानी इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी के मान को या उसके वेव फॉर्म को प्रदर्शित किया जाता है। एक बार और पढ़ के बता देता हूँ आप लोग को। C.R.O कैथोड से उत्पन्न इलेक्ट्रॉन बीम को इल्यूमिनेटेड स्क्रीन पर अभिलेखित करके इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी के मान को या उसके वेव फॉर्म को प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, इतना ही है। अब इसका ब्लॉक डायग्राम देख लेते हैं। तो ब्लॉक डायग्राम ऑफ हेडिंग डाल लीजिए C.R.O। तो block diagram of C.R.O, तो दोस्तों इसके अंतर्गत देख लेते हैं। C.R.O में मुख्यतः निम्नलिखित कंपोनेंट यानी भाग होते हैं। पहला इलेक्ट्रॉन गन, दूसरा डिफ्लेक्शन प्लेट, तीसरा स्क्रीन ऑफ C.R.O। तो आगे देखते हैं। तो दोस्तों ये C.R.O का ब्लॉक डायग्राम है, तो आप इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बना लीजिएगा, मैं आपको समझा भी देता हूँ। ठीक है, तो ये आपकी वर्टिकल दो प्लेटें हो गई, ठीक है, और ये आपके हॉरिजेंटल प्लेटें हो गई। ठीक है, ये देख रहे होंगे, नाम अभी लिख लीजिएगा आप। ठीक है, ये आपका हो गया फास्फोरस, ठीक है, कोटिंग जिसकी की रहती है यहाँ पे। ये आपका स्क्रीन हो गया, ये इल्यूमिनेशन, ये पॉइंट इल्यूमिनेशन स्पॉट हो गया, ठीक है, पॉइंट जिसे बोलते हैं। और यहाँ पे आप देख लें वर्टिकल एम्पलीफायर लगा, यहाँ से आप इनपुट देंगे तो वर्टिकल एम्पलीफायर में जाएगा, जिससे आपका डीले लाइन में जाएगा। ठीक है, डीले लाइन से ये दो जगह में थोड़ा आगे जाता है, थोड़ा इधर।
तो यहाँ पे आपका एच वी सप्लाई और एल वी सप्लाई, ठीक है, high voltage low voltage supply, ठीक है। तो ये टू सी आर टी, ये टू ऑल सर्किट यानी सभी सर्किटों में, यहाँ ट्रिगर है, ट्रिगर सर्किट, ठीक है, ये टाइम बेस्ड जनरेटर है, ये हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर है। तो आप देखिए बेसिकली डायग्राम को याद करने का एक टॉर्च याद रखिए, उसके साइड में दो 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 बॉक्स और नीचे तीन बॉक्स, और उसके बाद दो तीन नाम आप लिख दीजिए, पूरे नाम आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, पूरे नाम याद हो जाते हैं तो अच्छी बात है, ठीक है। तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बना लीजिएगा इसको, ये इंपॉर्टेंट है, आता ज़रूर है पाँच नंबर में, इसका डायग्राम वर्किंग ये सब पूछ लेता है। तो I hope आपको समझ आ गया, और तब भी मैं अगर नहीं समझ आता है तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं इसका जो ये डायग्राम का पिक है वो मैं टेलीग्राम में सेंड कर दूंगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों ब्लॉक डायग्राम में कुछ पॉइंट्स भी लिखने होते हैं, तो पहला पॉइंट डाल लीजिए सी आर टी, ठीक है। तो आगे इसमें सी आर टी में ही आपका सब हेडिंग रहेगा इलेक्ट्रॉन गन, एक एक लाइन सबके बारे में लिख लेते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन गन में निम्नलिखित भाग होते हैं। पहला हीटिंग एलिमेंट, हीटिंग एलिमेंट क्या होता है? हीटिंग एलिमेंट कैथोड को हीट करता है। दूसरा हेडिंग है कैथोड, ठीक है। कैथोड क्या होता है आपका? कैथोड सिलेंड्रिक होता है जिसके छोर पर बेरियम ऑक्साइड बी ए ओ का लेप होता है, ठीक है। थर्ड है आपका कंट्रोल ग्रिड। कंट्रोल ग्रिड क्या होता है? यह इलेक्ट्रॉन बीम की इंटेंसिटी नियंत्रित करता है। अगला है आपका एसिलरेटिंग एनोड, ठीक है। एसिलरेटिंग एनोड यानी त्वरण एनोड इलेक्ट्रॉन पुंज यानी बीम को त्वरित करके तथा नियत चाल बनाए रखते हैं। फिफ्थ है आपका फोकसिंग एनोड, ठीक है। आप इसे हिंदी में भी लिख सकते हैं फोकसिंग एनोड, ठीक है। इस एनोड का मान सॉरी काम इलेक्ट्रॉन पुंज को स्क्रीन पर फोकस करना होता है। तो सीआरटी में सेकेंड हेडिंग है आपके डिफ्लेक्शन प्लेट यानी विक्षेपण प्लेट। तो विक्षेपण प्लेट के दो भागों में बांटा गया है। पहला हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट, ठीक है। इस प्लेट की सहायता से इलेक्ट्रॉन पुंजों को स्क्रीन पर क्षैतिज रूप से विक्षेपित किया जाता है और यह क्षैतिज विक्षेप दोनों प्लेट्स पर दिए गए वोल्टेज के समानुपाती होती है। सेकंड है आपका वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट, ठीक है। ये विक्षेपण प्लेट ई पुंज को स्क्रीन पर ऊपर नीचे अर्थात ऊर्ध्वाधर स्थिति में विक्षेपित करती है। यह विक्षेप प्लेट पर दिए गए वोल्टेज के समानुपाती होता है, ठीक है। तो थर्ड है आपका उसी में स्क्रीन ऑफ C R O, ठीक है। Screen of C R O third heading है। C R O की स्क्रीन ऑप्टिकल फाइबर की बनी होती है तथा इस पर अंदर की तरफ फास्फोरस की एक पतली लेपित होती है। फास्फोरस एक प्रतिदीप्त पदार्थ है जो ई पुंज की गतिज ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित करके स्क्रीन पर एक चमकीला बिंदु बनाता है।
आगे देखते हैं पैराग्राफ चेंज, ठीक है। सीआरटी के स्क्रीन पर दोनों निचले व ऊपरी भाग पर अंदर की ओर ग्रेफाइट या एक्वाडॉग, ठीक है, का लेपन किया जाता है ताकि सीआरटी बाहरी विद्युत के प्रभाव से बच सके, ठीक है। तो बी आपका है पावर सप्लाई। C.R.O के विभिन्न भागों में अवयवों यानी एलिमेंट को ऊर्जा प्रदान करने के लिए विद्युत ऊर्जा की आवश्यकता होती है, ठीक है। आगे देखते हैं, इस ऊर्जा की पूर्ति के लिए C.R.O में एक छोटा ट्रांसफार्मर लगा होता है जो निम्न तथा हाई वोल्टेज प्रदान करता है, जिसे एचवी और एलवी कहते हैं, ठीक। C.R.O, C.R.O में जिन भागों को डीसी सप्लाई की आवश्यकता होती है उन्हें ट्रांसफार्मर के साथ लगे रेक्टिफायर तथा फिल्टर की सहायता से डीसी सप्लाई दी जाती है। ट्रांसफार्मर से प्राप्त हाई व लो वोल्टेज सप्लाई को आवश्यकता अनुसार C.R.O के अवयवों को दिया जाता है, यानी एलिमेंट्स को दिया जाता है। तो इसी में अगली हेडिंग है एम्पलीफायर, जिसे प्रवर्धन कहते हैं, ठीक है, प्रवर्धक कहते हैं, ठीक है। चौथी हेडिंग मान लीजिएगा, चौथी या पांचवी। तो आगे देखते हैं, एम्पलीफायर सर्किट में एम्पलीफायर के साथ समय आधार परिपथ यानी टाइम बेस्ड सर्किट लगा होता है। प्रवर्धक अप्लाइड सिग्नल को एम्पलीफाई यानी प्रवर्धित करके क्षैतिज तथा ऊर्ध्व हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल प्लेट को सिग्नल प्रदान करते हैं। डिले लाइन इनपुट सिग्नल को वर्टिकल प्लेट पर तब तक रोके रखता है जब तक कि टाइम बेस्ड सर्किट को ट्रिगर स्वीपिंग स्टार्ट न कर दे, ठीक है। टाइम बेस्ड जनरेटर सौ टूथ वेव उत्पन्न करता है, ठीक है। तो लास्ट है working of C R O. C R O electrical signal को विजुअल डिस्प्ले में परिवर्तित करता है, ठीक है। आगे देखते हैं, इलेक्ट्रॉन गन पर हाई वोल्टेज अप्लाई करने से इलेक्ट्रॉन गन हीट होकर कैथोड से इलेक्ट्रॉन पुंज उत्पन्न करता है, जिसे फोकसिंग तथा एसिलरेटिंग एनोड से नियंत्रित किया जाता है, ठीक है। जो आपका बीम फायर होती है उसे फोकसिंग से आपका कंट्रोल किया जाता है। यह इलेक्ट्रॉन बीम एनोड की तरफ चलती है और C.R.O की स्क्रीन पर फोकस होती है, ठीक है। वर्टिकल तथा हॉरिजॉन्टल विक्षेपण प्लेट की सहायता से इलेक्ट्रॉन बीम को वर्टिकली तथा हॉरिजॉन्टली विक्षेपित किया जाता है। क्षैतिज प्लेट को एक्स प्लेट कहा जाता है तथा वर्टिकल प्लेट को सॉरी क्षैतिज प्लेट को एक्स प्लेट कहते हैं यानी हॉरिजॉन्टल को, ठीक है, और वर्टिकल प्लेट को हम वाई प्लेट कहते हैं। तो आप डायग्राम में देख लीजिएगा, उसमें प्लेट्स लगी हैं एक्स वाई, ठीक है।
तो जब एक्स और वाई प्लेट पर कोई भी वोल्टेज अप्लाई नहीं होता है तब इलेक्ट्रॉन बीम किसी भी प्रकार के बल का अनुभव नहीं करता है या करती है और यह सीधी स्पीड पर फोकस रहती है। जब वाई प्लेट को पॉजिटिव वोल्टेज डिफरेंस दिया जाता है, डिफरेंस आया यानी विभवांतर, तो इलेक्ट्रॉन बीम ऊपर की तरफ मूव करती है तथा जब इसे नेगेटिव वोल्टेज डिफरेंस दिया जाता है तो यह इलेक्ट्रॉन बीम नीचे की तरफ मूव करती है, यानी नीचे की तरफ जाती है। मूव करना यानी जाना। X plate time based circuit से जुड़ा होता है। तो ये थी आपका C R O का ब्लॉक डायग्राम और वर्किंग, और बाकी इसके और भी पार्ट्स है वो मैं नेक्स्ट Video Lecture में दूंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो गया आज का। तो, तो आज के Video Lecture में इतना ही लगते हैं, बाकी का नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और कुछ भी कहना तो कमेंट कर देना। और अभी आपने telegram group नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।